मेकाटोपिया के सैनिको तुम सबको यहाँ देखकर मुझे बहुत खुशे हुई बहुत जल्द पृत्वी पर हमारा राज होगा हम पृत्वी के लोगों को पकड़ कर उन्हें रोबोट्स का घुलाम बना लेंगे सबसे पहले पृत्वी पर हम इसे भेजेंगे हम रोबोट्स से ना बना रहे हैं मुझे नाकाम्याब होना बिल्कुल पसंद नहीं है इसी लिए हमने इसे बनाया है तुम जाने के लिए तयार हो हाँ तो अग पृत्वी पर कबजा करने के ओपरेशन की शुरुआत करो जाओ नो पिता वो देखो ये तो बसे खिलोना है मैं तो डर ही गए थी ये तो बहुत अच्चा खिलोना है इसे सुनियों के कज़न नहीं बनाया है शिजू का मुझे लगता है वो कोई जीनियस है तुम सही समझे नो पिता तुम्हे जलन हो रही है बेल्कुल भी नहीं लगता नहीं तुम्हें देखकर तुम बहुत हैरान दिखाई दे रहे हो सही कहा, तुम्हें जलन हो रही है ये सच है ना मुझे बिल्कुल भी जलन नहीं हो रही मैं इसे भी बड़ा रोबोट बना रहा हूँ किसी घर के जतना बड़ा रोबोट ये तो कुछ भी नहीं है देखो तुम जूट मत बोलो अब ये खाओ अरे रुख जो ये ग्या कर रही हूँ मुझे दर्द हो रहा है मुझे तो जलन हो रही है इतना छोटा सा रोबोट ऐसे करता है ऐसे करता है और गोलियां भी चलाता है मुझे भी ऐसा ही रोबोट चाहिए दूरे मॉल छोड़ो मुझे बहुत गर्मी है वो कमाल का है वो बहुत बड़ा है वो चल भी सकता है यहां तक भी गोलियां भी चला सकता है मुझे भी वैसा ही रोबोट चाहिए तुम्हारे पास ऐसा रोबोट है कहा है? यहाँ क्या तुम बड़े हो? तुम चल सकते हो? गोलियां भी चला सकते हो? नहीं तुम नहीं डोरे मौन मुझे कुछ अच्छा दिखने वाला चाहिए एक ऐसा रोबोट जो बहुत आगतवर हो जिसके बड़े-बड़े पैर हो और जो बहुत बड़ा हो इस कमरे जितना बड़ा मुझे इतना बड़ा रोबोट चाहिए डोरे मौन कहीं से भी लेकर आओ चुछ जो जब तुम्हारे पास मेरे जैसा रोबोट है तो तो तुमें और क्या चाहिए पता है मेरे जैसा रोबोट कितनी मुश्किल से बनता है तुम्हारे पास इतना अच्छा रोबोट है फिर भी तुम रो रहे हो बिल्कुल किसी मतलब है इंसान की तरह बहुत कर्मी है तुम कहां जा रहे हो मैं धंडा होने जा रहा हूँ तुमें मेरे जैसरों मोट नहीं चाहिए ना क्या कहा डोरेमान